Hello friends, I welcome you to my channel VB Education. तो आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास सिक्स NCERT polity का चैप्टर नंबर फोर, जो कि है Key Elements of a Democratic Government. So अगर आपको याद होगा तो हम लोग थर्ड चैप्टर में ही जो डेमोक्रेसी है उसका डेफिनेशन पढ़ लिया था, उसमें वहाँ ही डेफिनेशन स्टार्ट हो जाए हो गई थी। तो यहाँ जो है हम डेमोक्रेसी के बारे में थोड़ा बताया जाएगा। ऑब्वियसली क्लास सिक्स की बुक है तो हमें पूरा नहीं पढ़ाया जा सकता क्योंकि ये बहुत बड़ा टर्म है, it has deep meaning. तो in this chapter you will read what some of the key elements that influence the working of a democratic government. This includes the people's participation, the resolution of conflict and equity and justice. Equality and justice. तो बिना रुके पढ़ना शुरू करते हैं। तो जो स्टार्ट है इसमें क्या दिया गया है, साउथ अफ्रीका का जो रीजन है ये इंडिया से हमारे दूर है, ठीक। फिर भी यहाँ जो था पहले, आपको अगर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड थोड़ी पता होगी तो यहाँ जो था ब्रिटिशर्स का रूल चलता था, जैसे इंडिया में चलता था। वहाँ क्या था कि पीपल जो है उन्हें रेस पे, उनके कलर पे डिवाइड कर दिया गया था, उनके रिलीजन पे डिवाइड कर दिया था। वहाँ भी बहुत, और उसके लिए एक स्पेसिफिक टर्म आता है उनके डिफ्रेंशिएशन ऑफ कलर पे, जिसे हम लोग कहते हैं अपार्थीड। तो यहाँ एक मम्मी अपने बच्ची को समझा रही है, South Africa was earlier governed by apartheid law. Apartheid मतलब कि separation on basis of races, races यानी colour. South African people were divided into white, black, Indian and colored races. According to law, these races were not allowed to mingle with each other, to live near each other, or even to use common facilities. यानी कि फॉर एग्जांपल अगर आप आपके वाइट पीपल के कोई वो है एम्बुलेंस है, उसमें ज़्यादा सुविधाएँ होंगी, जबकि जब आप जो आपके ब्लैक पीपल हैं उनके लिए अगर कोई वो वो एम्बुलेंस है तो उसमें कम सुविधाएँ होंगी। जैसे हॉस्पिटल्स वर सेपरेट, एंबुलेंस भी थी, and ambulance made for white people would always be well equipped while one meant for black people was not. यहाँ तक कि इनके ट्रेन्स और बसेस में भी सेपरेशन थी, बस स्टॉप्स भी इनके डिफरेंट थे। नॉन वाइट्स को क्या था, वोट कर, वोट करने का वो नहीं था, राइट नहीं था। और जो बेस्ट लैंड था कंट्री का वो जो है किसे दिया जाता था, तो वाइट पीपल के लिए रिजर्व था। और ख़राब से ख़राब यानी बिल्कुल बंजर ज़मीन पे उन्हें लैंड दिया जाता था रहने के लिए। इसीलिए जो ब्लैक और कलर्ड लो, लोग हैं उन्हें जो है ऐसा माना गया वाइट पीपल के हिसाब से कि वो इन्फीरियर हैं।
तो क्या है तो इसमें एक आदमी है हेक्टर करके। हेक्टर ने क्या किया था, हेक्टर पैटरसन, उसने जो है इन लोगों के खिलाफ वो प्रोटेस्ट कर दिया था ताकि वो जो है अफ्रीकन लैंग्वेज सीख पाए स्कूल में। क्या? अफ्रीकन लैंग्वेज, अफ्रीकान्स लैंग्वेज, ये लैंग्वेज वो वो लोग नॉर्मली बोलते थे। This language was that the white spoke. The Hector and other school students were being forced to learn this language, but they did not want to learn, but they wanted to learn their own language, Zulu. The South African, अब क्या हुआ इसके, इसकी वजह से ये जो प्रोटेस्ट हुआ था, इसकी वजह से साउथ अफ्रीकन पुलिस है, इन लोगों ने क्या किया तो बच-, बच्चों पे अटैक कर दिया, बच्चों को मारना शुरू कर दिया। अब इससे आप कनेक्ट कर सकते हो, क्या कनेक्ट करोगे कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसने हमें अलाउ किया है। क्या अलाउ किया है? तो ये अलाउ किया है कि हम लोग प्रोटेस्ट कर सकते हैं, लेकिन पीसफुल प्रोटेस्ट कब कर सकते हैं? जब आपकी गवर्नमेंट, जो आपकी रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट है, वो नहीं सुन रही। आप न्यूज़पेपर में हेडलाइंस डाल रहे हो, आप आप उसके ऊपर और भी बहुत बड़े बड़े बैनर्स में लिख रहे हो, आप उस, आप उसे टेलीविज़न पे दिखा रहे हो, फिर भी अगर आपकी गवर्नमेंट नहीं मानती तो Supreme Court has allowed protest. इसमें क्या हुआ है, हेक्टर को गोली लग गई, इसकी वजह से मर गया। थर्टी थर्टीथ अप्रैल 1976 में ये हुआ था। इसके बाद क्या, अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस जो है, उ-, उन लोगों ने क्या किया, स्ट्रगल किया अगेंस्ट अपार्थाइड। और उनका जो सबसे, उनका जो लीडर था नेल्सन मंडेला था, उसने बहुत सालों तक वो किया, फाइट किया अपार्थाइड सिस्टम से, और उस-, उसे सक्सेस मिल गई। कब? तो 1994 में। उसे 1994 में सक्सेस मिल गई। उसके बाद साउथ अफ्रीका डेमोक्रेसी हो गया। उसके बाद जब सब, सब वो जब डेमोक्रेटिक हुआ तो वहाँ क्या हुआ कि उन, उन लोग ने बोल दिया, हाँ आपको अगर अंदर लड़ना है तो अंदर लड़ो, लेकिन हमारी कंट्री के बाहर we are like a country, हम लोग एक ही कंट्री हैं, हम लोग वाइट्स ब्लैक कलर्ड नहीं हैं, हम लोग एक ही कंट्री के लोग हैं, वी आर वन फैमिली।
In which people of all races were considered equal. अब ये आप किससे रिलेट कर सकते हो इंडिया में? इंडिया में आप रिलेट कर लोगे आर्टिकल 15 से। आर्टिकल 15 क्या कहता है? आर्टिकल 15 कहता है state shall not discriminate on basis of race, caste, religion, sex, place of birth etcetera. अब पार्टिसिपेशन की बात आ गई। अब पार्टिसिपेशन के बारे में पढ़ते हैं। तो क्या है, जैसे हमारे यहाँ रिप्रेजेंटेशनल डेमोक्रेसी चलती है, क्या होता है, we elect leaders, they represent us. अब जो इलेक्टेड जो लीडर्स हैं जो हमें रिप्रेजेंट करते हैं, दे आर वॉइसेस। वो ऐसा नहीं कर सकते कि हाँ वो लोग खुद से, यानी कि खुद से वो कर दिए, खुद से कोई लॉ पास कर दिए और फिर अपने आप को राइट प्रूफ भी नहीं किया, अपने आप को डिफेंड भी नहीं किया। अगर वो कर भी नहीं तो भी उन्हें लोगों के हिसाब से लॉ चेंज ही करना पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं करते तो they are not following what is called a demo, the rule of democracy और द डेफिनेशन ऑफ डेमोक्रेसी। और जो हमारी government it is rule, it is elected for fix period. Example देता हूँ, ये मिस्टर एक्स हैं, ठीक, हमने आपने इन्हें प्रधानमंत्री बना दिया, क्या बना दिया, पीएम बना दिया। अब ये क्या करते हैं, आ, ये सत्ता छोड़ते ही नहीं है। आ, ये, ये तो डेमोक्रेसी को तोड़ने वाली बात हो गई। अगर ये सत्ता नहीं छोड़ रहे हैं मतलब ये डेमोक्रेसी को नहीं फॉलो कर रहे हैं। Understand this, this is how you connect. अब आगे पढ़ेंगे। There are also other ways of participating, जैसे पाँच ईयर बाद इलेक्शन होते हैं। Beside voting, there are other ways of participating in the process of government. People participate by taking interest in work of the working of government and by criticizing it when required. 2005 के अगस्त में क्या हुआ था, एक पर्टिकुलर गवर्नमेंट ने क्या क्या इंक्रीज कर दिया, एग्जाम्पल है, क्या इंक्रीज कर दिया, तो जो मनी था, जो मनी लोग पीपल पे करते थे इलेक्ट्रिसिटी के लिए, एक, वो इंक्रीज कर दिया। अब लोगों ने मना किया, ऐसा क्यों कर रहे हो, उन्होंने डिसअप्रूवल दिया। उन्होंने बहुत सारे रैलीज निकाले, धरने निकाले, और इनफैक्ट धरना, ये जो मैं बोल रहा हूँ कि पीसफुल हम लोग प्रोटेस्ट कर सकते हैं, इसकी मंजूरी बाहर, बाहर के भी सुप्रीम कोर्ट्स ने दे दी, जैसे ब्रिट-, ब्रिटिश सुप्रीम कोर्ट ने दे चुकी, इसकी उन लोगों ने भी मंजूरी दे चुकी है। अब ये क्या है, ये, ये दिखा रहा है कि आप जो हो, आप यही काम गंदा कर रहे हो, यानी कि इस काम में आपने अभी सुधार नहीं किया। और ये लोग तब तक दिखाते हैं, न्यूज़पेपर और टेलीविज़न पे तब तक दिखाया जाता है जब तक गवर्नमेंट इसके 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 ऊपर कुछ एक्शन नहीं लेती कि हाँ हम लोग इसे ठीक करेंगे या कर नहीं देती, तब तक ये चलता है। और फिर भी नहीं मानती तो मैंने आपको बता रखा है, प्रोटेस्ट होते हैं आपके। अब आगे पढ़ेंगे। वेल बिफोर मूविंग ऑन मैं आपको एक, एक चीज़ बता देना चाहता हूँ। मैं ज़रा इसे स्किप कर दिया था, याद नहीं आया था। Do you think it is important for all persons to be treated equally? हाँ, ये तो ये तो बहुत कंपलसरी है। This is this completes the definition of democracy, क्योंकि हाँ, और एनीवेज हमने इक्वालिटी को अपना बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन मान रखा है हिंदुस्तानी केस में, तो ये तो फॉलो करना ज़रूरी है। अब आगे पढ़ेंगे। There are many ways in people express their views and make government understand कि उनका एक्शन क्या, what action they should take. अब इससे क्या कहेंगे, they are making the government responsible. This makes up a responsible government. क्यों? क्योंकि वो लोगों की बात देख रही है, सुन रही है और फिर उस पर रिएक्ट कर रही है। These include dharnas, rallies, strikes, signature campaigns, etcetera. अगर ये पीसफुल हो तो गवर्नमेंट भी नहीं रोक सक, रोक सकती। Things that are unfair and just are also brought forward. Newspapers, magazines, TV also play a role in discussing government issues and responsibilities. मतलब हमारी गवर्नमेंट को रिस्पॉन्सिबल बनाने के लिए इतने सारे फैक्टर्स हैं, इतने सारे फैक्टर्स मिल के काम करते हैं, तब हमारी गवर्नमेंट जो है रिस्पॉन्सिबल बनती है। गवर्नमेंट के पास रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि हाँ वो ये काम करें। If a country's people are alert and interested in how the country is run, the democratic character of that government will be strong. So next time we see a rally winding, winding through the streets of our cities and towns or villages, we should pause to find out what rally is about, who is participating in it, or what are protesting about. This will help, help us give sense of how government works.
अब क्या है, पार्टिसिपेटिंग इन इट, यानी कि हमारा जो धरना है, हमारी जो रैली, उसमें कुछ लोग पार्टिसिपेट करते हैं। अब यही जो पार्टिसिपेंट्स हैं, ये जो पार्टिसिपेंट्स हैं, यही हमारी गवर्नमेंट को रिस्पॉन्सिबल बनाते हैं। और जनरली इनके साथ जो है ऑपोजिशन भी होती है। ऑपोजिशन का काम ये होता है कि वो गवर्नमेंट को बताए कि हाँ लो, लोगों के पास अभी क्या कमी है और वो गवर्नमेंट फुलफिल कर सके। इसी, इसीलिए to run a successful government we shall also have a responsible opposition. This is what makes a democracy, democracy work. अब यहाँ जो है, यहाँ जो है कॉन्फ्लिक्ट्स के बारे में लिखा है, right to resolve, need to resolve conflicts. अब क्या है इसमें वो दिया गया है, इसमें एक एग्जांपल दिया गया है, जैसे कि आपको याद है आपका एक रिवर है, कौन सा रिवर है आपका? ये आपका कावेरी, कावेरी रिवर जो है आपका, वो जो कावेरी रिवर है वो दो स्टेट्स में पानी प्रोवाइड करता है। क्या करता है? दो स्टेट में पानी प्रोवाइड करता है। कौन कौन से स्टेट में प्रो-, पानी प्रोवाइड करता है? कर्नाटका और तमिलनाडु। अब इसमें क्या है कि जो कृष्ण सागर डैम है कर्नाटका का, उसकी वजह से जो है पानी तमिलनाडु तक नहीं पहुँच पा रहा है, क्योंकि देखिए अगर, क्योंकि दोनों स्टेट को, दोनों स्टेट को बराबर मात्रा की पानी तो नेसेसरी नहीं होगी, तो ऑब्वियसली इसे पहुंचानी से ज़रूरी है ना, भले ही कम हो लेकिन पहुंचानी ज़रूरी है इसे पानी की मात्रा। लेकिन क्या है कि इसी के ऊपर कॉन्फ्लिक्ट चल रही है तीस सालों से, पिछले तीस सालों से कॉन्फ्लिक्ट चल रही है इसके ऊपर, तो इसीलिए इन्हें रिसॉल्व करना बहुत ज़रूरी है और गवर्नमेंट ने इसे कई बार ट्राई भी किया है। और ये जो है इसकी वजह से क्या होता है कि अब जो है सारे हर जगह क्या होती है कि पानी पहुँच जाती है, हर जगह पानी पहुँचता है। अब ये जो बॉक्स में लिखा है पढ़ते हैं, the Indian constitution lays down the basic rules or law that have to be followed by everyone. These laws are for both the government and the people. Conflicts and differences have to res- to be resolved according to these laws. अब ये जो है ये सब आपका क्या है, तो ये आप रिलेट कर सकते हो थोड़ा बहुत। अब कुछ, अब कुछ सिंपल लॉज जो आपको पता होना चाहिए वो, वो कुछ ऐसे लॉज हैं जैसे कि आपके फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज़ आपकी 11 है, ये आपको याद होना चाहिए। One of the key ideas of democratic government is it com- commitment to equality and justice. Equality and justice are in inseparable. यानी कि अगर आप कभी भी प्रियम्बल पढ़ते हो तो प्रियम्बल में क्या लिखा गया है? प्रियम्बल में लिखा गया है कि we the people of India having solemnly resolved to constitute India into sovereign socialist secular democratic republic. हालाँकि सेक्युलर और सोशलिस्ट जो है बाद में आया था। To all its citizen and to secure all its citizens justice, social, economic and political. ये पहले आया है, इसका डायरेक्ट जो है जस्टिस लिखा गया है। क्यों? क्योंकि जस्टिस के बिना आपकी इक्वालिटी नहीं होती, बिना जस्टिस के आपकी इक्वालिटी नहीं हो सकती। यानी कि आपने अगर जस्टिस नहीं की तो आप इक्वालिटी कैसे करेंगे? जस्टिस वो भी कैसी? सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल। सोशल में क्या क्या आ सकता है? रेस, रिलीजन, कास्ट। इसमें क्या होगा? इसमें जो है लोग अपने आप को इक्वल नहीं समझेंगे, दूसरे से इक्वल नहीं समझेंगे, दूसरे से सुपीरियर समझेंगे। इससे क्या होगा कि caste differences, religion differences, colour differences पैदा होंगे। और एनीवेज हमारा जो हमारा जो थिंकिंग सिस्टम है, it is not of equality but of equity. यानी कि एग्जाम्पल के तौर पे समझाता हूँ। ये छः फुट का इंसान है, ठीक, और इसे आठ फुट की वॉल क्रॉस करनी है, तो इसे दो फुट का हमने सहारा दिया। ये ये फिर है चार फुट का, इसे हमने क्या किया कि छः फुट का सहारा दिया, मेरा मतलब इसे चार फुट का दिया। फिर ये दो फुट का इंसान, इसे हमने छः फुट का सहारा दे दिया। तो दिस इसी की वजह से हमारा जो सिस्टम है, यानी कि जिसे जितनी मदद की ज़रूरत है उसे उतनी प्रोवाइड करो। इसलिए हमारे यहाँ जो है इक्वालिटी नहीं बल्कि इक्विटी प्रैक्टिस होती है। इसमें एक अनटचेबिलिटी आती है। This group of people were denied education, transport और medical facilities and even the chance to offer prayers. Doctor Ambedkar ji जिनके बारे में हम लोग पहले से पढ़ते आ रहे हैं और बहुत ऐसे इनने रियलाइज किया कि ये जो प्रैक्टिस है ये इनकी वजह से जो है हमारे यहाँ इक्वालिटी नहीं आएगी। और यही that justice can only be achieved when people are treated equally, यानी कि इससे आप किस, इसीलिए हमारा हमारा जो राइट टू इक्वालिटी है, इसे एक फंडामेंटल राइट बना दिया। तो आर्टिकल 14, 15, 16, 17, 18 इससे इसी से आया। The government also recognized this and make special provisions for a group within society that are unequal. For instance, in a society, there is a general tendency to value and care for the boy child more than the girl. इसीलिए आर्टिकल 15 का सब क्लॉज सी में लिखा गया है। अब आप सोचेंगे आर्टिकल 15 आर्टिकल 15 के सब क्लॉज सी में क्या लिखा गया है सर? तो ये लिखा गया है उसमें कि state can make special provisions for women and children, यानी कि जो स्टेट है हमारा वो स्पेशल प्रोविजंस बना सकता है वुमेन और चिल्ड्रन के लिए। दिस मीन्स, इसका मतलब था कि पहले की पहले की सोसाइटी जो है, यानी कि ये आपकी बात हो रही है मिडीवल मिडीवल एज की, मिडीवल और और थोड़ा कॉलोनियल पीरियड की, वहाँ जो है वुमेन को ज़्यादा राइट नहीं था। क्योंकि अगर आप ऋग्वैदिक काल के बारे में जानें तो जो वुमेन है उन्हें अंतर्जातीय शादी करने का राइट था, उन्हें एजुकेशन की राइट थी, they had the liberty to move, उन्हें बहुत सारी लिबर्टी थी। In this content the government steps in to promote justice by giving special provisions that can enable girls to overcome the injustice they are subjected to. Thus, it is possible that fees for girls might be waived for low or lowered in government schools or colleges. तो इसी के साथ हमारा आज का चैप्टर खत्म होता है। अगर आपको सही, अगर ये आपको आज की वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो में।